Controversial reality show Bigg Boss OTT 2 के विनर Elvish Yadav कानूनी पचड़े में बुरी तरह फंस गए हैं। Elvish Yadav पर नोएडा में रेव पार्टी कराने, सांपों की सप्लाई करने और इन पार्टियों में विदेशी लड़कियों की एंट्री कराने का बड़ा आरोप लगा है। दावा किया गया है कि एल्विश इस मामले में लंबा फंस सकते हैं। हालांकि Elvish Yadav से पहले भी कई Bigg Boss के कंटेस्टेंट कानूनी पचड़े में फंस चुके हैं। इनमें से कई लोगों को जेल की हवा भी खानी पड़ी है। बता दें कि Bigg Boss 17 में नजर आ रहे Munawar Faruqui popular stand up comedian है, जिन पर हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप लगा था। उनका एक वीडियो काफी वायरल हुआ, जिसके बाद उन्हें काफी समय तक जेल में रहना पड़ा। वहीं मोनिका बेदी Bigg Boss के दूसरे सीजन में नजर आई थी। मोनिका ने डॉन अबू सलेम से शादी की, जिस वजह से वह लंबे समय तक विवादों में रही। इसके अलावा उनको फेक पासपोर्ट बनवाने के आरोप में 5 साल की जेल हो गई थी। Bigg Boss 2 का हिस्सा रहे Rahul Mahajan का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। राहुल इस शो में कई बार नजर आए। वह ड्रग्स केस में फंस चुके हैं। हालांकि उन्हें कुछ देर के अंदर ही जमानत मिल गई थी। वहीं इस लिस्ट में एजाज खान का नाम भी शामिल है। एजाज भी ड्रग्स केस में ही जेल गए थे, लेकिन एजाज जेल से बाहर आ चुके हैं और अपनी नॉर्मल लाइफ जीने की कोशिश कर रहे हैं। बता दें कि Bigg Boss 17 में नजर आ रही जिग्ना वोरा भी इस लिस्ट में है। जिग्ना मशहूर क्राइम रिपोर्टर रही हैं। उन पर आरोप था कि उन्होंने छोटा राजन को पत्रकार ज्योतिर्मय डे के बारे में अहम जानकारी दी थी। वहीं खबरें हैं कि ज्योतिर्मय के मर्डर केस में ही जिग्ना फंसी थी। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए Wahiyat Talk को भी सब्सक्राइब करें।